हेलो दोस्तों, नमस्कार और एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम क्वाड्रेटिक इक्वेशंस ये चैप्टर का क्वेश्चन नंबर थ्री ए देख रहे हैं हमारे क्वेश्चन बैंक जो कि 2021 के लिए महाराष्ट्र बोर्ड ने निकाले हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि भाई सारे क्वेश्चन बैंक आने वाले हैं और जो लोग वेट कर रहे हैं बाकी सब्जेक्ट्स के लिए ज़रूर मैं उसके ऊपर भी काम कर रहा हूँ। मैं अभी फिलहाल ज्योग्राफी के कंप्लीट कर रहा हूँ, उसके बाद मैं हिस्ट्री के करूँगा और सब डालने वाला हूँ मैं चैनल पर, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। लेट्स बिगिन विथ हमारे मैथ्स के क्वेश्चन बैंक। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, complete the following activities to solve the given quadratic equation by formula method. तो हमें एक्टिविटी क्या दी हुई है देखिए, two x square plus thirteen x plus fifteen is equal to zero. ये हमारा शुरुआती है। इसके अंदर ए क्या है बताओ मुझे, ए है टू, बी है थर्टीन और सी है फिफ्टीन। तो लिख लो ये। फिर b square minus four a c क्या है यहाँ पे, b square minus four a c हो जाएगा थर्टीन का square minus four into two into a, ये सी है फिफ्टीन तो यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा। ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन माइनस इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा वन ट्वेंटी जो कि है फोर्टी नाइन। तो b square minus four a c की हमने वैल्यू निकाली। अब x की वैल्यू निकाल लेते हैं। x है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. तो इसको हम लिख सकते हैं x is equal to minus b क्या है, b है thirteen, minus thirteen plus minus under root forty nine upon two a मतलब फोर हो जाएगा। तो x हो जाएगा कितना, minus thirteen plus minus under root fourteen, forty nine. Okay, sorry for the disturbance. अभी हाँ कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा under root forty nine upon four. भाई ये सेम रिपीट क्यों किया इन्होंने, मेरे को समझ में नहीं आया। तो x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा या तो सिक्स अपॉन फोर या तो x हो जाएगा माइनस ट्वेंटी अपॉन फोर। तो x हो जाएगा माइनस का थ्री अपॉन टू। एक्चुअली यहाँ पे माइनस आना चाहिए ना, सिक्स अपॉन फोर, एक minute, minus thirteen plus minus under root forty nine. अच्छा वहां पे अंडर रूट फोर्टी नाइन की जगह हमें सेवन पुट करना है। ओ सॉरी, यहाँ पे सेवन आएगा इस बॉक्स के अंदर। तो माइनस थर्टीन, यहाँ पे माइनस थर्टीन प्लस सेवन किया है तो उधर माइनस सिक्स आना चाहिए था, तो इन्होंने प्लस सिक्स कैसे डाल दिया। और यहाँ पे माइनस थर्टीन माइनस सेवन हो जाएगा माइनस ट्वेंटी अपॉन फोर। तो यहाँ आ जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू, ये पहला, और दूसरा आ जाएगा x equal to minus five. Simple. तो ये हो गया पहला वाला सॉल्व। चलो दूसरा वाला सॉल्व करते हैं। Next question is complete the following activity to solve the word problem. अब देखो, sum of squares of two consecutive even natural numbers is 244, find those numbers. तो हमारे पास दो नंबर है, पहला नंबर को x मान लिया, तो इट्स कॉन्जिक्यूटिव, मैं सीधे यहां से स्टार्ट कर रहा हूं, you can write the given. तो consecutive even natural number will be x plus two, क्योंकि इवन है तो इसीलिए x प्लस टू लेंगे हम। ओके, तो बाय गिवन कंडीशन क्या आ जाएगा, x square plus x plus two का स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर ऐड करना है, सम करना है, उसका आंसर आएगा 244। ये हमें कंडीशन में दिया हुआ है। तो इसको हम लिख सकते हैं x square plus x plus two का होल स्क्वायर हो जाएगा a plus b whole square, a square plus two a b मतलब फोर एक्स प्लस बी स्क्वायर मतलब टू स्क्वायर फोर, ये हो जाएगा माइनस, ओके माइनस बी कुछ, okay minus two forty four, two forty four को इस साइड ला दो इक्वल टू जीरो, तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, इन दोनों को ऐड किया plus four x plus four minus two forty four हो जाता है minus two forty equal to zero, इसको दो से डिवाइड कर दिया तो आ गया x square plus two x minus one twenty equal to zero. तो अब इसको कैसे हम करेंगे, देखो अपने मन से मत कर देना, यहाँ पे जो हमें दिया है उसको ही सॉल्व करना है, मतलब उसको ही कंसिडर करना है। तो अगर x प्लस ट्वेल्व दिया हुआ है हमें तो इसका मतलब यहाँ पे ट्वेल्व से रिलेटेड कुछ आने वाला है, प्लस टू एक्स है ना, तो इसको हम कर सकते हैं plus twelve x minus ten x, है कि नहीं। तो x square plus twelve x minus ten x minus one twenty equal to zero, तो तभी आएगा x into x plus twelve minus ten into x plus twelve equal to zero. तो ये हो जाएगा x plus twelve x minus ten equal to zero. Actually ये भी है, यहाँ से सीधे आप यहाँ पे डाल सकते हैं टेन को। ओके, तो x क्या हो जाएगा भाई, x हो जाएगा, एक तो वैल्यू आ जाएगी टेन जो कि दी हुई है, और दूसरी वैल्यू क्या आ जाएगी minus twelve, correct. So these are the two answers, very easy. Third question पे चलते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है हम, अच्छा थर्ड क्वेश्चन है ही नहीं, व्हाट <laughs> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अभी क्वेश्चन थ्री बी का फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हमारे पास कि जो रूट्स है वो रियल एंड इक्वल है, तो के की वैल्यू निकालो। पहले तो हम इस इक्वेशन को देखते हैं, इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसको हम लिख सकते हैं के x square minus two k x plus six equal to zero, ऐसे लिख सकते हैं, देखिए नहीं अंदर मैंने मल्टीप्लाई किया इसको। नाउ इसको कंपेयर कर लेते हैं a x square plus b x plus c equal to zero से। तो ए की वैल्यू के आ जाएगी, बी की वैल्यू माइनस टू के आ जाएगी, सी की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। ओके, तो इस ये वैल्यूज आ गई हमारे पास। तो b square minus four a c की वैल्यू निकालते हैं, वो होगी माइनस टू के का square minus four into k into six, ये हो जाएगा four k square minus four six twenty four, तो, अ, ट्वेंटी फोर के है कि नहीं। तो b square minus four a c की ये वैल्यू आती है इक्वेशन वन। उसी के साथ साथ roots are real and equal ये हमें दिया हुआ है गिवन।
तो अगर ये गिवन है तो हम क्या कह सकते हैं, b square minus four a c is equal to zero, equation two. तो देयरफॉर आता है क्या, four k square minus twenty four k equal to zero from equations one and two लिख सकते हैं। तो इसको आप लिख सकते हैं four k into k minus four six ज़ा twenty four, six is equal to zero, है कि नहीं? ऐसे लिख सकते हैं इसको, four k into k four k square, four k into minus six minus twenty four k. तो फोर के जीरो हो गया या फिर के माइनस सिक्स जीरो हो गया, तो के भी जीरो हो जाता है, के जीरो अपॉन फोर हो जाता है या फिर के सिक्स हो जाता है, तो के जीरो और के इक्वल टू सिक्स, ये हमारे पास आ गई के की वैल्यू। एकदम सिंपल क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन में दिया है Mukund has fifty rupees more than Sagar. अच्छा, तो एक काम करते हैं, let Sagar have x rupees, तो उसके हिसाब से मुकुंद के पास कितने होंगे, पचास रुपए ज्यादा, तो Mukund has rupees x plus fifty, है कि नहीं। अब हमें कंडीशन क्या दी है, product of the amount they have is fifteen thousand, मतलब फ्रॉम गिवन कंडीशन हमें क्या मिलता है, दोनों का प्रोडक्ट कितना है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन कितना है, पंद्रह हजार। तो हमें अमाउंट निकालना है दोनों के पास कितना है। तो बहुत ही आसान है, इसको क्रॉस, इसको ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा x square plus fifty x, fifteen thousand इधर ला दो, minus fifteen thousand equal to zero. अब इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हिसाब से सॉल्व कर सकते हैं। पंद्रह हजार कैसे आएगा, पंद्रह हजार आएगा एक सौ पचास मल्टीप्लाइड बाय सौ, और एक सौ पचास माइनस सौ पचास भी होता है। तो you can write x square plus one fifty x minus hundred x minus fifteen thousand equal to zero. तो x into x plus one fifty minus hundred into x plus one fifty is equal to zero. You can check it if you want, लेकिन ये सही है, इतना मुझे तो कॉन्फिडेंस है। तो ये हो जाएगा x plus one fifty x minus hundred equal to zero. तो x हो गया x plus one fifty equal to zero और x minus hundred equal to zero. तो x हो जाएगा माइनस वन फिफ्टी या फिर x हो जाएगा हंड्रेड। लेकिन, लेकिन हमारा जो अमाउंट है it can not be negative, amount can't be negative, therefore x is equal to minus one fifty is not acceptable. तो x क्या है, हंड्रेड है, और x प्लस हमारा क्या था, x प्लस फिफ्टी हो जाएगा हंड्रेड प्लस फिफ्टी जो कि हो जाएगा वन फिफ्टी। तो मुकुंद के पास है हमारे एक सौ पचास रुपए, सागर के पास है सौ रुपए। फाइनल स्टेटमेंट आप लिख सकते हैं, बहुत ही आसान है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, सॉल्व दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, बहुत बढ़िया।
अब मैं क्या सोच रहा हूँ ना, मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं थोड़ा और डीप में सोचता हूँ और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर देता हूँ। इसके लिए थोड़ी जगह छोड़ दो, मैं अभी ये वाला सॉल्व कर लेता हूँ, solve the following quadratic equations by formula method. तो पहला वाला देख लो भाई, five m square minus four m minus two equal to zero हमें दिया हुआ है। तो फॉर्मूला से सबसे पहले तो A M square plus B M plus C equal to zero से कंपेयर करना पड़ेगा, तब ए की वैल्यू आएगी फाइव, बी की वैल्यू आएगी माइनस फोर, सी की वैल्यू आएगी माइनस टू। तो B square minus four A C क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा minus four square minus four into five into minus two, वो हो जाएगा सिक्सटीन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये दोनों का, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो B square minus four A C हो गया फिफ्टी सिक्स। फिर उसके बाद तो x की वैल्यू क्या हो गई, वो हो गई minus b plus minus under root b square minus four A C upon two A, ये हो जाएगा minus of minus four plus minus under root fifty six upon two into five, ये हो जाएगा four plus minus under root fifty six upon five two ज़ा टेन। तो x की वैल्यू ये है, तो इसको हम लिख सकते हैं एज, अ, एक सेकेंड, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, four plus minus under root, ये फिफ्टी सिक्स कैसे आएगा, चार इंटू चौदह आ जाएगा, फोर्टीन फोर ज़ा fifty six upon ten. It can be written as four plus minus two root fourteen upon ten. अब देखो भाई हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे इसको, अ, जो है टू को यहाँ पे कॉमन निकाल सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं two plus root fourteen upon ten, ऐसे क्या हो जाएगा पता है, ये ऐसे काट सकते हैं हम, ओके। तो ये हो जाएगा टू प्लस प्लस माइनस होना चाहिए, sorry, plus minus root fourteen upon five x का वैल्यू। तो एक्स का एक वैल्यू हो गया टू प्लस रूट फोर्टीन है भाई, मैं फिफ्टीन क्या लिख रहा हूँ, फोर्टीन अपॉन फाइव, या फिर एक्स का दूसरा वैल्यू हो गया two minus root fourteen upon five. तो एक्स का बस यही तो फाइनल है, उसके आगे और क्या कर सकते हैं, हो गया ये, हो गया सॉल्व, ठीक है। And final statement you can write, therefore two plus four root fourteen upon five and two minus root fourteen upon five are the roots of the given quadratic equation, ठीक है। बी वाला भी सॉल्व कर लेते हैं। बी हमें दिया हुआ है y square plus one third y equal to two. एक काम करो, इसको, अ, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो सारी चीजें, तो ये हो जाएगा three y square plus one third into three हो जाएगा कट कैंसिल, ये हो जाएगा वाई और, अ, टू हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स। इसको ये आप लिख सकते हो three y square plus y minus six equal to zero, six को उस साइड शिफ्ट कर दिया, ओके। यहाँ पे रीजन लिख लेना आप, मल्टीप्लाइंग Both sides by 3, ऐसे रीजन लिख सकते हो आप। So now let's take, uh, let's compare it with a y square plus b y plus c equal to 0। तो a की वैल्यू 3, b की वैल्यू 1, c की वैल्यू माइनस सिक्स। तो b square minus four a c क्या आ जाता है, 1 square minus four into three into minus six, ये हो जाता है 1 minus minus plus four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, ये हो जाता है seventy three. B square minus four a c seventy three हो जाता है। तो x की value minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, तो माइनस बी की जगह आ जाएगा minus one plus minus under root seventy three upon two into three, ये हो जाएगा minus one plus minus under root seventy three upon six. तो या तो x की value minus one plus root seventy three upon six है, या तो x की value minus one minus root seventy three upon six है, कोई तो एक वैल्यू है। And final statement you know how to write. Okay, now let's see this question, fourth question. यहाँ पे क्या दिया है, form a quadratic equation if roots of quadratic equation are two plus root seven and two minus root seven. भाई बहुत ही आसान है, अल्फा ले लो two plus root seven, beta ले लो टू माइनस रूट सेवन, यहाँ पे लेट लिख लेना, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, two plus root seven plus two minus root seven, plus root seven minus root seven cut गए, two plus two four, alpha plus beta की वैल्यू। ओके, फिर अल्फा बीटा की वैल्यू हो जाएगी two plus root seven into two minus root seven, वो हो जाएगी, अ, कितनी, हम्म, two square minus root seven का square, because a plus b a minus b है तो a square minus b square हो जाएगा। तो इसको आप लिखो फोर माइनस सेवन, ये हो जाएगा माइनस का थ्री अल्फा बीटा। तो भाई बना लो अब x square minus alpha plus beta x plus alpha beta equal to zero is the required quadratic equation. Put the values, x square minus alpha plus beta is 4x plus minus 3 equal to 0 और x square minus 4x minus 3 equal to 0। ये बन गई हमारी इक्वेशन। इज इट क्लियर किस तरीके से सॉल्व करते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 4 हम नेक्स्ट, uh, वीडियो में सॉल्व करेंगे। Thank you so much for watching. अच्छा लगा हो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना वीडियो, एंड मिलेंगे अगले वीडियो में। Until then bye bye.